Hey everyone, welcome back to my channel tea weds coffee. और आज मेरे किचन में बन रहा है कढ़ी, और वो भी बिना बेसन वाली कढ़ी, जी हाँ, और साथ में डबल तड़के वाली कढ़ी। तो ये मेरी बचपन वाली कढ़ी है और इसे मैं बनाऊंगी अपनी मम्मी वाली recipe के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की recipe. तो जैसा कि मैंने बोला कि बिना बेसन वाली कढ़ी है, तो मैं इसे बनाऊंगी चने दाल के साथ। तो ये चना दाल जो है ना, मैंने तीन चार घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था इसे पानी में, और ये अच्छे से फूल चुका है। और अब जो है मैं इसे पीस लूँगी। तो मैं चना दाल यहाँ डालूँगी मिक्सर ग्राइंडर में, और साथ ही साथ जो है मैं डालूँगी इसमें लहसुन और अदरक। तो मेरे घर पे, मतलब मम्मी के घर पे अभी भी यही चना दाल वाला ही कढ़ी बनता है, वहाँ यही कढ़ी बनता है, बचपन से मैंने यही कढ़ी ही खाया हुआ है। तो चना दाल के साथ मैंने डाल दिया यहाँ पे साथ ही साथ जिंजर और गार्लिक। अगर आपके पास पेस्ट हो तो आप पेस्ट यूज कर लीजिएगा। और इसे हम बिल्कुल महीन पीस लेंगे। तो ये देखो बहुत अच्छे से मैंने पीस लिया है। और पानी कम से कम यूज करना है हमें पीसते हुए, ज़्यादा पानी नहीं यूज करना, नहीं तो पतला हो जाएगा, फिर पकौड़े बनाने में दिक्कत होगी। ठीक है, तो अब जो है एक मिक्सर जार में मैंने दही ले लिया है। तो सबसे पहले मैं कढ़ी बनाऊंगी, उसके बाद पकौड़े बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी दही ले लिया था, उसमें दो बड़े चम्मच मैंने डाल दिया है पिसा हुआ दाल कढ़ी के लिए। साथ ही साथ इसमें मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, काली मिर्च का पाउडर और है ये जीरा पाउडर। इसके अलावा और मसाले इसमें नहीं जाएंगे। ठीक है, इसे एक बार हम चला लेंगे। वैसे तो आप विस्कर वगैरह होता है जो उससे से भी हाथ से चला सकते हो, लेकिन मैं एक बार मिक्सी में घुमा देती हूँ ना, तो बहुत स्मूथ हो जाता है घोल कढ़ी का। साथ ही साथ मैंने उसमें डाल दिया है और पानी, बिल्कुल पतला सा हमें रखना है, क्योंकि वो कढ़ी जब पकती है ना तो वो गाढ़ी हो जाती है बेसन के कारण। तो अब कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई लिया है, उसमें डाल दिया है मैंने तेल। तो आप जो भी तेल यूज करते हो वो डालें। इसमें मैंने डाल दिया है जीरा और तेज़ पत्ता। अगर आपके घर में बच्चे नहीं हैं तो साथ ही साथ यहाँ पे एक सूखी लाल मिर्च डाल दो। और साथ ही साथ मैंने डाल दिया यहाँ पे हींग। और जब जीरा वगैरह अच्छे से तड़का लग जाए तब हम इसमें डाल देंगे आठ दस कटी हुई लहसुन, और इसे हम थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। बहुत अच्छा टेस्ट आएगा लहसुन से कढ़ी में। और जब ये थोड़ा पक जाए तब हम इसमें डाल देंगे अपने कढ़ी वाला घोल और इसे हम चलाते रहेंगे। तो गैस के फ्लेम को मैं यहाँ पे थोड़ा हाई कर दूँगी कढ़ी के उबलने तक, और इसे बिल्कुल कंटिन्यू हमें चलाते ही रहना है, हम इसे छोड़ेंगे नहीं, नहीं तो कढ़ी फट जाती है। ठीक है, तो इसे हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। गैस के फ्लेम को मैंने हाई पे ही रखा हुआ है। और जो है कढ़ी धीरे धीरे गाढ़ी होते जाएगी और कलर भी इसका जो है हल्दी वाला पीलापन वो धीरे धीरे आता जाता है। जैसे जैसे कढ़ी पकती, कढ़ी बॉयल होने लग जाए तब हम इस पर ऐड कर देंगे नमक। तो नमक मैंने ऐड किया, इसका शायद मैं मैं रिकॉर्ड करना भूल गई, इसलिए मैं यहीं पे बोल रही हूँ कि जब कढ़ी बॉयल होने लग जाए तब हम इसमें नमक डाल देंगे और गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसे अच्छे से पकने देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे करके हमें इसे अच्छे से पकने के लिए छोड़ देना है। तो अब मैं बना रही हूँ पकौड़े। तो जो पिसा हुआ दाल था उसमें मैंने डाल दिया हल्दी, नमक। तो नमक हमें यहाँ पे कम डालना है क्योंकि पकौड़े जो है कढ़ी में जाएगा तो कढ़ी का भी तो नमक एब्जॉर्ब करेगा। तो नमक के साथ मैंने डाल दिया यहाँ पे प्याज। आप चाहो तो साथ ही साथ हरी मिर्च डाल सकते हो, मैं बच्चों वगैरह के कारण हरी मिर्च नहीं डाल रही हूँ। और बना लूँगी पकौड़े। तो पकौड़े के लिए मैंने कढ़ाई में डाल दिया तेल और इसमें हम एक एक चम्मच करके पकौड़े डाल देंगे। तो हाँ, इस वाले बेसन को ना मतलब कि चने दाल के पेस्ट को हमें ज़्यादा फेंटना नहीं पड़ता है, बिल्कुल हल्के बनते हैं इसके पकौड़े। बस आप एक प्याज ऐड कर दो तो पकौड़े ना एकदम हल्के हल्के बनेंगे। और चाहो तो आप फेंट भी सकते हो अगर मर्जी हो तो, लेकिन अगर नहीं भी फेंटोगे तब भी काम चल जाता है ये वाला पकौड़ा। और ना पकौड़ा इसका थोड़ा दानेदार बनता है जो कि खाने में बहुत अच्छा लगता है। बीच बीच में हम कढ़ी को भी चलाते रहेंगे और इस पकौड़े को जो है उलट पलट कर हमें गोल्डन होने तक, थोड़ा ब्राउन होने तक हमें इसे पका लेना है। तो मेरे यहाँ ना कढ़ी का पकौड़ा थोड़ा सिंपल सिंपल ही रहता है, मतलब बहुत ज़्यादा मसालेदार नहीं होता, बहुत ज़्यादा सब्जियाँ इसमें नहीं होती, बस प्याज वगैरह होता है, ऐसा ही सबको पसंद है। तो कढ़ी के लिए जितना पकौड़ा मुझे चाहिए उतना मैं बना लूँगी। वैसे वो चना पेस्ट जो है ना, चना दाल वाला, वो मतलब ज़्यादा ही है, तो बाकी का बचा हुआ मैं बनाऊंगी उसके पकौड़े अलग से, जो कि मुझे चना दाल वाले पकौड़े बहुत पसंद है।
अच्छा, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक करना और शेयर भी इसे करना।
अब मैं बचे हुए चना दाल के पेस्ट से प्याज के पकौड़े बना रही हूँ। तो उसमें मैंने डाला प्याज, हरी मिर्च, धनिया और साथ ही साथ मैं इसमें थोड़ा सा नमक और डाल दूँगी क्योंकि मैंने कढ़ी के लिए पकौड़े बनाने के लिए मैंने नमक कम डाला था। और मिक्स करके जो है हम पकौड़े बना लेंगे। और इधर जो है मैंने कढ़ी में डाल दिया अपना कढ़ी वाले पकौड़े, तो जो मैंने बनाया हुआ था। और जो है पकौड़े डालकर हम इसे चार से पाँच मिनट तक अच्छे से कुक करेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पे ही हम पकाएंगे। बस इतने में कढ़ी जो है हमारा बनकर तैयार हो जाए। अच्छा, ऐसे बनाने पे कि एक साइड आप कढ़ी बना रहे हो, एक साथ एक साइड पकौड़े बना रहे हो, तो कढ़ी भी हमारी जल्दी बन जाती है। ऐसे पहले पकौड़े बनाओ फिर कढ़ी बनाओ तो थोड़ा टाइम लगता है, तो मैं ऐसे ही बना लिया करती हूँ। अच्छा, कढ़ी जब पक रही हो और आपको लग रहा हो कि कढ़ी हमारी गाढ़ा हो रहा हो चुकी है, तो फिर इसमें आप डाल दो थोड़ा सा पानी गर्म करके, तो कढ़ी जो है पतली हो जाएगी। मुझे पतली वाली कढ़ी पसंद है। कढ़ी अगर गाढ़ा गाढ़ा रहता है तो मुझे उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता। तो कढ़ी तो मेरा उधर हो चुका और इधर मैंने बना लिया अपने लिए पकौड़े। और पकौड़े और हरी चटनी के साथ खाने में इतना ज़्यादा मज़ा आता है ना, क्या बोलूँ। ये जो पकौड़े होता है दाल वाला, ऊपर से एकदम क्रिस्पी होता है और इसका जो टेक्सचर होता है बेसन वाले से बहुत अलग होता है। और ये मेरा बहुत बहुत फेवरेट है, प्याज वाला और चना दाल वाला पकौड़ा बहुत ज़्यादा। साथ ही साथ मैंने बनाया था थोड़ा सा आलू का भुजिया। इसकी recipe मैंने नहीं डाली क्योंकि ये तो सबको शायद आता ही होगा, बहुत सिंपल सिंपल सी इसकी recipe होती है।
और कढ़ी पे मैं लगाऊँगी डबल तड़का, जैसा कि मैंने आपको बोला था। तो इसके लिए मैंने लिया है करी पत्ता और साथ में मैं डाल रही हूँ तेल, आप चाहो तो घी डाल सकते हो यहाँ पे। और इसमें डाल देंगे हम हरी सॉरी हरी मिर्च में बोल रही हूँ, रेड चिली, और डाल दूँगी इसमें करी पत्ता। और जब ये थोड़ा तड़का लग जाए, मतलब पक जाए, तब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। तेल को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और इसमें डाल देंगे काश्मीरी रेड चिली पाउडर। तो ये ऊपर से डालेंगे ना तो कलर देखने में बड़ा अच्छा लगता है। तो बच्चों के लिए तो मैंने पकौड़े पहले निकाल दिए, उसके बाद मैं तड़का लगा रही हूँ मिर्ची वाला। और मिर्ची वगैरह मुझे तो बहुत अच्छा लगता ही है खाना। और अब मैं दिखाती हूँ आपको ये पकौड़े कि कितना ये सॉफ्ट बना है, मतलब इसमें फिर नहीं भी फेंटो तब भी काम चल जाता है। और ये देखो kadhi pakoda बहुत अच्छा बना है और इसका पकौड़ा का टेक्सचर ही एकदम अलग होता है। तो आप एक बार ज़रूर मतलब ऐसे बेसन दाल पीस कर ऐसे बनाकर ट्राई करना। मैं कढ़ी चावल के साथ, कढ़ी चावल तो मेरा बहुत फेवरेट है ही, और मैं उसके साथ खाती हूँ या तो आलू का चोखा होता है, तो मैंने तो आलू का चोखा नहीं बनाया है, भुजिया बनाया है, नहीं तो ये मिर्ची मिर्ची को बीच से स्लिट कर दो, मतलब चीरा लगा दो और थोड़ा सा बिल्कुल तेल डालो, उसमें मिर्ची डालो, थोड़ा सा हल्दी और नमक, और इसे बस भून लो और बहुत अच्छा ये मिर्ची लगता है खाने में कढ़ी वगैरह के साथ। तो ये है मेरा कढ़ी राइस का बोल, कढ़ी राइस, पकौड़े, प्याज और ये हरी मिर्च। तो आई होप आज का मेरा कढ़ी राइस आपको अच्छा लगा होगा। तो आप भी एक बार इसे इस तरह से ज़रूर ट्राई करना। ये मेरी मम्मी की recipe है और ये मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.